Hi Guys, Kiaatsぶ이 आज इस वीडियो मेर मैं अपके साथ कुछ ऐसा शेयर करने बाला हूँ जो आपको बिल्कूल भीनी बता होगा और वो हमें पता होना भीन चाहिए इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ एक ऐसा की में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ इसको आप Google पर search करते ही आप किसी भी software का activation की यारी की serial की जिसे आप बोलते हैं अगर आप search कर रहे हैं तो आपकी मुश्किले आसान हो जाती है आप easily उसको search कर पाएंगी Google पर इसके क्यों होता है इसके पीछे क्या है story ये भी मैं आपको बता हूँगा तो उसके लिए सबसे पहले हम अपने laptop में चलते हैं और देते हैं कि वो क्या चीज़ है वो क्या serial की है जो हमको भी तक नहीं पता है तो चलते हैं अपने laptop में laptop के screen पर आप हैं और यहां पर अपने browser open कर लिया है आप देगे तो browser पर google पर हम आ गया है यहां पर तो यहां पर वो key जो है वो मैं आपको यहां पर लिख के बता देता हूं 94FBR ठीक है ज़स्ट आपको यही लिखना होता है 94FBR ठीक है अब अगर आपको कोई software की key search करनी है तो ज़स्ट आपको इस 94FBR से पहले वो software का name लिखना होता है suppose आपको for example किसी software की key search करनी है और उस software का नाम है internet download manager suppose internet download manager ठीक है और उसके जिस्ट आगे आप लिख देंगे 94FBR जैसे ही आप इसको search करेंगे तो search करते ही आपके पास जितने भी link आएंगे सभी आपके पास serial number download करने के लिए आएंगे crack download करने के लिए यानि कि आपके पास एक specified query के लिए एक specified links आपके पास आएंगे जहां पर आपके पास काभी सारे keys आपको मिल जाएंगे अब यह कितने jamon हैं कितने नहीं यह तो आपको try करकर ही पता चलेंगे लेकिन यहां पर बात हो लिए 94FBR की ऐसा क्या है अमने आप पर यह भी नहीं लिखा कि यहां पर आप देखिए अगर आप internet download manager की जगे अगर आप windows 10 की यहां पर आपके पास key show कर देगा तो आप देखिए windows 10 product की आपको इसी भी website जो भी आपके पास first website आ रही है वो अपन कर लीजे second आ रही है फुल पेज पर आपके पास पहले पेज पर सिर्फ कीज ही कीज नजर आएगी यह है जादू यह है कमाल 94FBR इस keyword का what is the story behind this 94FBR यह सबसे पहले हमारा जामा ज़रोगी क्योंकि अगर आप CSIT के student है तो हमसे interviewer भी पूछ लेता है कि what is 94FBR तो दोस्तों मैं आपको बता हो कि Microsoft Office 2000 की प्रोड़क की का एक पार्ट यह भी था 94FBR अब वहां पर क्या हुआ Microsoft Office 2000 जब इस की के साथ launch हुआ तो यह जो की थी यह Microsoft Office को जो उसका activation था उसको bypass करने में काने अब हो गई तो यह key अपने आप में एक hacking का रूप बन गई और इसकी वज़े से Microsoft Office 2000 काफी distribute हो गया बिना किसी activation लेक्टी क्योंकि इस key के थुरू वो पूरा Microsoft Office without any activation यूज़ किया जाने लगा तो इसी वज़े से 94 FDIR उसी समय से popular हो गया काफी uncommon word है बहुत लोग में जानते इसके बारे में लेकिन जब यह आप स्कूर सर्फ करेंगे तो आपको सिर्फ keys के रिज़र्ट देगा देगी यहाँ पर आप देख पाने Windows 10 के लिए हमने यहाँ पर website उपन गे तो आप देख स आप 94 FDIR से पहले लिखेंगे सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो हो सकता है दोस्तों कि यह information आप लिए काफी यूनीक हो अच्छे लगी हो information तो वीडियो को लाइक कीजेगा comment करके बतेगा क्या आप जानते थे 94 FDIR के बारे में और अगर आप इसके ल comment करके बताए और वीडियो को शेर करना ना बोले शेर कर दीजिए बहुत ही अच्छा वीडियो है और अभी तक अपने मारे चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और notification के लिए आप bell icon प्रेस करना ना भूलेगा क्योंकि इसी से बिलेगा आपको मरे आने वाले हर न्यू टॉपिक पर नोटिफिकेशन देखती रिए बस टुडियो टैग मिलते हैं नेक्स वीडियो में नए टॉपिक के साथ बाबाई थैंक्यों पर वाजिए